नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिजिटल थर्मामीटर से बुखार नापने का तरीका बताएंगे। दोस्तों, इसे हम मेडिकल भाषा में फीवर बोलते हैं। यदि आपको घर में किसी भी बच्चे को या किसी भी व्यक्ति को बुखार हो जाता है तो आप डॉक्टर के पास जाते हैं। यदि आपके पास ये डिजिटल थर्मामीटर है तो आप किसी का भी बुखार नाप सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं कि बुखार को कैसे नापा जाता है, कितना डिग्री बुखार रहता है तो हम उससे दवा दे सकते हैं, इलाज करा सकते हैं। तो चलिए इसको हम कैप को निकालते हैं। तो दोस्तों, मैंने कैप को निकाल दिए हैं और यहाँ से ये बटन दिया रहता है, यहाँ से ओपन होता है। तो दोस्तों ये देखिए ओपन हो गया और इसमें ए, कुछ जैसे यहाँ पंचानवे पॉइंट जीरो एफ यानी फ़ारेनहाइट दिया हुआ है। दोस्तों बुखार फ़ारेनहाइट में ही नापा जाता है। यदि आपका ये, यदि आप नया किने हैं और इस तरह से दिखाता है नंबर, तो इसे आप क्या करें, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक इसे ठंडे पानी से एक बार धो लीजिए। और यहाँ देखिए, जब भी आप यहाँ बीप का आवाज़ आपको सुनाई दिया, ये आपको सुनाई, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे देगा। यहाँ से यहाँ तक ठंडे पानी से इसे अच्छे तरह से धो लीजिए। तो यहाँ चलिए हम इसे ठंडे पानी से इसको धो लेते हैं यहाँ से यहाँ तक, क्योंकि ये कभी-कभी क्या होता है, हीट हो जाता है ना, हीट होने के बाद ये क्या होता है कि चल नहीं पाता है, ठीक है। देखिए जैसे रुका है और इसे हम ठंडे पानी से धो लिए हैं और इसे इसे एक बार ऑफ कर देंगे। और यहाँ जो ठंडे पानी से यहाँ से यहाँ तक हम इसे कुछ का अच्छे कपड़े से पोंछ लेते हैं। इसके बाद हम इसे ओपन करेंगे, स्विच को फिर से आपको टिपना है और यहाँ देखिए एल ओ फ़ारेनहाइट, ये एल ओ फ़ारेनहाइट आ गया यानी जीरो आ गया एल ओ। इसके बाद आपको बुखार दो जगह से नापा जाता है, एक तो जुबान के नीचे भी नाप सकते हैं और ये एक बार बाह बाह के नीचे आप नाप सकते हैं। तो चलिए मैं आपको नाप के दिखाता हूँ। तो यहाँ से भी आप ये यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ मैंने इसे दबा लिए हैं और ये देखिए मिनट चलने लगा, ये बानवे हो गया।
और जब आप बाह में जब यदि यदि आप बाहर से आप नापिएगा तो एक डिग्री ज़्यादा लीजिएगा फ़ारेनहाइट, और यदि आप ज़ुबान से अंदर नापते हैं जीभ के नीचे तो ये आपको एक one plus one one Fahrenheit ज़्यादा नहीं आपको लेना है। और जब आपको इसमें से बीप का आवाज़ आता है तब आपको हटा लेना है। तो दोस्तों अपने घर पे ये ज़रूर रखें, बच्चे को या सियान को, किसी को भी। अभी लॉकडाउन चल रहा है और फीवर की शंका ज़्यादा रहता है तो आप इसे रखिए। डिजिटल थर्मामीटर बहुत ही अच्छा है और किसी भी वक्त आप किसी का भी आप बुखार नाप सकते हैं। तो दोस्तों मैंने क्या किया है, तो मैंने यहाँ दबाया है और यहाँ बीप का आवाज़ आ गया। तो मैं ये टेस्ट करने के लिए मैंने आपको बताया है कि यहाँ रख, ये मैंने टेस्ट किया था यहाँ रख कर बीप का आवाज़ आ गया यानी यहाँ तक। तो मैं आपको अब कुछ दिखाता हूँ अपनी ज़ुबान के अंदर रख कर या बाह के अंदर कि मेरा फीवर कितना है यानी बुखार कितना है, ठीक है। तो मैं इसे एक बार बंद कर देता हूँ और इसे जब जब आपको नापना है तब तक आपको ठंडे पानी से इसको धो लेना है, उसके बाद अच्छे कपड़ों से धो लेना है, ठीक है। और उसके बाद आपको बुखार नापना है। तो चलिए मैं यहाँ से फिर से ओपन कर लेता हूँ और इसे कपड़े से पोंछ लेता हूँ। चलिए यहाँ पर देखिए ये लो आ गया है। मैं अपना बुखार नाप के दिखाता हूँ और इस वीडियो को यहाँ से थोड़ा सा पोस्ट यानी वीडियो को बंद कर लेता हूँ। तो दोस्तों हमने वीडियो को बंद करके यहाँ अपना बुखार नापा। तो देखिए ये अंठानवे, राइट अंठानवे है, अंठानवे फ़ारेनहाइट, यानी हमारा बुखार नहीं है। तो दोस्तों बुखार आपको संतानवे अंठानवे के बीच में आता है तो उसे हम बुखार नहीं कहते हैं। यदि अंठानवे से ज़्यादा रहेगा या निन्यानवे, सौ, एक सौ एक, इसे हम बुखार बोलते हैं। तुरंत ही आपको दवा लेनी चाहिए या किसी अच्छे डॉक्टर से इलाज करानी चाहिए। तो दोस्तों बुखार तब कहा जाएगा निन्यानवे से सौ, निन्यानवे, सौ, एक सौ एक या निन्यानवे one point two two three four five या एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन, इसे हम बुखार बोलते हैं। और संतानवे अंठानवे के बीच में रहता है तो इसे हम बुखार नहीं बोलते हैं। और आप अच्छे से जान गए हैं कि बुखार कैसे नापा जाता है। ये मेरा बुक यानी अभी <laughs> मुझे बुखार नहीं है, जिसे यहाँ अंठानवे पॉइंट जीरो फ़ारेनहाइट दिखा रहा है, तो इसे हम बुखार नहीं बोलेंगे। तो उसके बाद इसे हम कर देंगे बंद और इसे हम अच्छे से ठंडे पानी से इसे धो लेंगे, ठीक है। और इसे हम कपड़े से पोंछ लेंगे इस भाग को।
तो दोस्तों अब आप जान गए हैं कि बुखार कैसे नापा जाता है। आपको किसी भी वक्त आपको बुखार नापना है, यदि आपको कोई भी कहीं भी शक है तो हमें फीवर है तो आपको इस टेम्परेचर से, thermometer से, सॉरी thermometer से आप किसी का भी बुखार नाप सकते हैं खुद से। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। ये वीडियो बहुत दिनों के बाद बनाया हुआ है, मैंने बनाया है बहुत दिनों के बाद, और ये वीडियो अब कंटिन्यू आते रहेगी सप्ताह में एक दो वीडियो। तो आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो ये आपको मेडिकल स्टोर को बहुत ही आसानी से ये आपको साठ या कोई कोई डॉक्टर अस्सी या एक सौ पच्चीस कोई भी कीमत पर दे ये देते हैं। हमें तो ये साठ रुपये में मिला है। शायद आपको कितने रुपए में मिलेगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मुझे ये thermometer, डिजिटल थर्मामीटर कितने में मिला है। तो ज़रूर कमेंट बताइएगा कि मुझे ये परचेस कितने का हुआ है, या आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं या किसी मेडिकल शॉप से भी आप ले सकते हैं। यदि आपको तो दोस्तों अपने पास कुछ मेडिसिन ज़रूर रखनी चाहिए। जैसे बच्चे हैं तो बच्चों को दो सौ पचास या दो एक सौ पच्चीस सिरप ज़रूर रखनी चाहिए। और टैबलेट में आप सोमो अच्छी टैबलेट है बुखार के लिए। ये एलोपैथिक मैंने आपको कुछ दवा बताए हैं। होम्योपैथिक में आपको बहुत अच्छा दवा है, जैसे कि एकोनाइट, चाइना चिरायता, जलसेमियम, ये सब बहुत ही अच्छे अच्छे बुखार के मेडिसिन अपने पास रखनी चाहिए। मैंने फीवर पे वीडियो बनाया है, यदि आपको देखना है तो वीडियो को आप देख लीजिए। Thank you so much video देखने के लिए। वीडियो बहुत ही लंबा हो गया। Thank you.